Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर ISSUE OF DEBENTURES आगे कंटिन्यू, जिसको हम T S Grewal text book से कर रहे हैं। अब तक इसके वन टू फोर्टी फोर क्वेश्चन हो गए, आज फोर्टी फाइव क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं और यहाँ से टॉपिक भी चेंज हो रहा है। टॉपिक का नाम है writing off discount और LOSS ON ISSUE OF DEBENTURES। यानी कि जब हमने डिबेंचर को इशू करा था उस टाइम पर जो कंपनी को लॉस हुआ है उसी पर ये बेस्ड है। उसको राइट ऑफ करते हैं। राइट ऑफ का मतलब होता है बुक में से खत्म करना। राइट ऑफ कैसे करते हैं वो देखते हैं। नंबर एक, पहली बात तो ये समझ के चलो इट इज ए लॉस हमारे लिए। जब कभी भी हम अपने डिबेंचर को इशू करते हैं discount पर या रिडीम करें प्रीमियम पर, इट इज ए लॉस। तो पहला पॉइंट तो यह, it is a capital loss. Number दो बात, इट इज written off. ये रिटर्न ऑफ होगा in the same year it is incurred. जिस ईयर में आपने डिबेंचर को इशू करा था, जिस फाइनेंशियल ईयर में, उस ईयर में जो लॉस हुआ था वो उसी ईयर के एंड ऑफ द ईयर पर जो है आपको राइट ऑफ करना है। कहां से राइट ऑफ होगा वो पॉइंट है, लेकिन क्योंकि ये कैपिटल लॉस है तो इसके साथ एक कंडीशन जुड़ी हुई है कि ये कैपिटल प्रॉफिट से पहले रिटर्न ऑफ होगा। कौन से कैपिटल प्रॉफिट से? Only security premium. First written off होगा from security premium if security premium is available. यदि अवेलेबल है तो, यदि अवेलेबल नहीं है तो फिर नंबर दो पे आएगा statement of profit and loss as a finance cost करके। क्लियर हो जाएगा। अब लेट करो आपका लॉस हुआ टोटल वन लाख रुपी का, ऐसे समझाता हूं आपको। देखो Journal entries की ये पास करते हैं। यदि क्या करेंगे, पहले Securities Premium लिखो यदि अवेलेबल है तो। नंबर दो statement of P and L, उसके बाद LOSS ON ISSUE, जितना भी लॉस है वो लिखो। लेट करो तीन केसेज बनते हैं इसके। हमारे पास Securities Premium पूरा अवेलेबल है तो statement of P and L नहीं लिखेंगे। ये वन लाख है और आपके पास मोर देन वन लाख या वन लाख Securities Premium में है तो statement of P and L में नहीं आएगा, एक एंट्री हो जाएगी security premium to LOSS ON ISSUE OF DEBENTURES। एक तो केस ये बनता है। नंबर दो, Securities Premium अवेलेबल ही नहीं है बिल्कुल भी, तो Securities Premium नहीं लिखेंगे, फिर statement of P and L लिखेंगे। क्लियर है। तीसरा केस देखो, दोनों अवेलेबल है लेकिन जितना हमने रिटर्न ऑफ करना उतना Securities Premium में नहीं है। मान के चलो ये वन लाख है और Securities Premium में आपको खाली एट्टी थाउजेंड रुपी दे रखा है, तो एट्टी थाउजेंड यहां ले लेंगे और ट्वेंटी थाउजेंड इसमें। आप जब क्वेश्चन करेंगे तब आपको और क्लियर हो जाएगा। फोर्टी फाइव क्वेश्चन रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Kitply Ltd issued rupee two lakh ten percent debenture at a discount of five percent. ये रुपी टू लाख दे रखा है, याद रख लेना, नंबर ऑफ डिबेंचर नहीं है। The terms of issue provided the repayment at the end of four year, और जो कंडीशन है कि repayment कब होगी, होगी फोर ईयर में। Kitply Ltd has a balance of rupee five lakh in security premium, और Securities Premium में कितना अवेलेबल है, five lakh. Pass the journal entry for issue of debenture, हमें ISSUE OF DEBENTURES की एंट्री पास करनी है, and writing off the discount, और discount को राइट ऑफ करना है। अब कैसे करते हैं देखो, देखो हमारे पास ये दे रखे हैं डिवेंचर रुपी टू लाख, याद रख लो। डिस्काउंट कितना दे रखा है? फाइव परसेंट। साथ में ये बता रखा है कि Securities Premium है फाइव लाख हमारे पास। तो जो रिटर्न ऑफ करते थे, याद रखो, जो रिटर्न ऑफ अभी बताया, पहले किससे रिटर्न ऑफ होगा? From Securities Premium. चेक करते हैं डिस्काउंट कितना निकलेगा। टू लाख का फाइव परसेंट करोगे तो टेन थाउजेंड डिस्काउंट आएगा और वो रिटर्न ऑफ किससे हो जाएगा? डायरेक्ट हो जाएगा प्रीमियम से, क्योंकि स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल की रिक्वायरमेंट ही नहीं। मैंने अभी आपको बताया था पहले किससे रिटर्न ऑफ करते हैं, यदि Securities Premium अवेलेबल है उतना तो, यदि कम पड़ता है तो फिर स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल से। और लेट करो आपको Securities Premium गिवन ही नहीं, तो सारा का सारा रिटर्न ऑफ किससे करते हैं? स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल से। अब कैसे करते हैं देखो जरा, पहले तो इशू की एंट्री पास करो, लिखो bank account debit to debenture application and allotment account. Amount कैसे आएगा नोट करो बहुत अच्छी तरह से। टू लाख रुपी के डिवेंचर दे रखे हैं, याद रख लेना, नंबर ऑफ डिवेंचर नहीं है ये, और फेस वैल्यू गिवन नहीं, या तो फेस वैल्यू मान लो आप हंड्रेड लेट करके तो टू थाउजेंड डिवेंचर हो गए और उसको मल्टीप्लाई कर दो नाइन्टी फाइव से, या सीधा इसका नाइन्टी फाइव परसेंट कर दो। नाइन्टी फाइव परसेंट कैसे आया वो भी सुन लो। आपने डिस्काउंट कितना प्रोवाइड कर रखा है? फाइव परसेंट लिखा है, तो कितनी मनी रिसीव्ड हुई होगी? नाइन्टी फाइव परसेंट। तो नाइन्टी फाइव परसेंट इसका करते हैं तो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड आएगा। क्लियर हो गया ये, बहुत ध्यान से करना। अब इसकी नरेशन लिख दो, एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। अब आगे करते हैं सेकंड एंट्री, इस मनी को ट्रांसफर करते हैं डिवेंचर के अंदर। लिखो यहां पर क्या लिखते थे सेकंड एंट्री, याद करो जरा, debenture application and allotment account debit. Discount है तो डिस्काउंट भी लिख दो यहां, discount on issue of debenture account, debit होगा क्योंकि लॉस है। और टू करो यहां पर डिवेंचर, टेन परसेंट डिवेंचर है, लिख दो डिवेंचर। अब इनमें वैल्यू बताते हैं कैसे आएगी, देखते जाना। अब डिवेंचर अकाउंट, डिवेंचर में हमेशा जो है याद रख लो फेस वैल्यू आएगी, कभी गलती नहीं करना। डिवेंचर कितने के दे रखे हैं? टू लाख रुपी के, क्लियर लिखा हुआ है। इसका लेना देना नहीं, प्रीमियम पर इशू हुआ या रिडीम प्रीमियम पर है या जो है वो डिस्काउंट पर है, इसमें हमेशा फेस वैल्यू आएगी। यहाँ एप्लीकेशन कितनी है, सेम आएगा वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, ये लिख दो वन लाख नाइन्टी, ये रहा। अब डिस्काउंट में कैसे आएगा वो अच्छी तरह से समझो। टोटल कितना था टू लाख रुपी का, उसका फाइव परसेंट कर लो, जो हमने वहां कर भी रखा है, देखो ये कर रखा, ये रहा टेन थाउजेंड जो था, ये टेन, क्लियर हो गया। ये बन गई हमारी सेकेंड एंट्री। अब इसकी नरेशन बना दो, नरेशन में लिख दो application money transfer to debenture account. अब इसको करते हैं रिटर्न ऑफ। देखो रिटर्न ऑफ का मतलब अभी बताया था मैंने आपको कि इसको अकाउंट में से क्लोज कर देना। ये डेबिट में दिखा रखा है, रिटर्न ऑफ जब करेंगे तो ये क्रेडिट हो जाएगा, तो इसको तो क्रेडिट करो। और डेबिट में क्या आ जाएगा, Securities Premium अकाउंट लिख दो पहले, क्योंकि अवेलेबल है। अवेलेबल ना हो Securities Premium तो क्या लिखना था आपको मैंने बताया, statement of P and L bracket में कर देना फाइनेंस कॉस्ट। अब Securities Premium पूरा अवेलेबल है, क्योंकि Securities Premium तो हमारे पास कितना है, फाइव लाख। कितना रिटर्न ऑफ करना है हमने, रिटर्न ऑफ मतलब ये समझ के चलो एज ए एक्सपेंस मान लिया, उसको खत्म करना अपने प्रॉफिट से। ये हमारे लिए एक तरीके का प्रॉफिट है, याद रख लो, कैपिटल प्रॉफिट बोलते हैं इसको। रिटर्न ऑफ करते हैं इससे, या लिखो Securities Premium account debit और टू कर दो यार discount on issue of debenture account. और अमाउंट लिख दो, कितना अमाउंट है, 10,000 रुपीज। जितना रिटर्न ऑफ करना है याद रख लेना, उतना ही लिखना है। हमारा ये नहीं है कि इसके अंदर बैलेंस कितना बचा रह गया, ये तो फ्यूचर में काम आएगा जो बैलेंस बचा रह गया। आज रिटर्न ऑफ हमने 10,000 कर दिया और यहाँ इसकी नरेशन बना दो, discount on issue of debenture written off. ये क्वेश्चन हो गया भाई। पहले इशू की एंट्री पास कर देनी है, जो मनी रिसीव्ड आई उस मनी को ट्रांसफर करते हैं डिवेंचर अकाउंट में, उसके बाद फिर रिटर्न ऑफ कर दो। ये डिस्काउंट जो आपका क्या था, अब ये देखो रिटर्न ऑफ का मतलब क्या, आप क्रेडिट कर दिया तो बुक्स में आज के बाद ये शो नहीं होगा, इसी को बोलते हैं समझ लो रिटर्न ऑफ। क्लियर है। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 46, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Mercury Limited issued rupee 10 lakh 9% debenture. ध्यान रखना नंबर ऑफ डिवेंचर है या रुपी में दे रखे हैं, रुपी में दे रखे हैं तो हमें number of debenture find out करने होंगे। Of rupee 100 each at a discount of 6% on 1st April 2022। हमने जो है 10 लाख रुपी के डिवेंचर इशू करे हैं। यदि हम इसको नंबर ऑफ डिवेंचर में कन्वर्ट करें तो 10,000 आ जाएगा। कैसे पता चला, 10 लाख डिवाइडेड बाई 100 कर दो तो 10,000 डिवेंचर आ गए, जो कि इशू हुए हैं डिस्काउंट पर 6% और रिडीम होंगे पार पर। कुछ नहीं लिखा तो रिडीम हमेशा पार मानेंगे। These debentures are to be redeemed equally, ये भी बता रखा है कि ये डिवेंचर जो है रिडीम होंगे equally spread over 5 annual instalment. It had balance in capital reserve of rupee 75,000 और Capital Reserve में बैलेंस है 75,000। याद रख लो Securities Premium में नहीं है ये, Capital Reserve में है। और जो मैंने आपको रूल सिखाए थे, रूल दो ही है। पहले किससे रिटर्न ऑफ होगा, जो डिस्काउंट आपको लॉस हुआ वो फ्रॉम Securities Premium अवेलेबल है तो वो है नहीं तो सीधा statement of P and L. Pass journal entry for issue of debenture and writing off discount. हमें इशू की भी एंट्री पास करनी है और डिस्काउंट की भी। कैसे करते हैं देखो, ये आपके सामने क्वेश्चन आ गया। डिवेंचर्स कितने के इशू कर रखे हैं आपने, 10 लाख के। फेस वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है 100। नंबर ऑफ डिवेंचर बना लो, ज्यादा बेटर है। कितने बन गए, ये रहे 10,000। कैसे पता चला, जितने के इशू करे डिवाइड कर दो फेस वैल्यू से। कहता है इशूड हुआ है 6% डिस्काउंट, तो 6% हमेशा फेस वैल्यू का होगा, तो 6 रुपी हो गया। तो कितने में इशू करे, यानी कि 94 में। 100 का था लेकिन 6% डिस्काउंट पर हुआ तो 94 में हुआ, और रिडीम किस पर है, 100 पर। उसके बाद डिस्काउंट अमाउंट निकाल लो, कितने डिवेंचर है हमारे, 10,000 इंटू कर दो 6 रुपी, तो 60,000 डिस्काउंट आ गया। क्लियर है। Capital Reserve आपको गिवन है, इट विल बी इग्नोर, याद रख लो, इसका कोई यूज नहीं है क्वेश्चन में हमारे लिए। और जो इंस्टॉलमेंट दे रखे हैं उसका भी कोई यूज नहीं। हमसे सीधा Journal एंट्री इशू की कह रहा है, रिडम्पशन की नहीं कह रहा। रिडम्पशन की कहेगा तब उनका यूज था जो आपको बता रखा है 5 इंस्टॉलमेंट। सीधी इशू की एंट्री पास करो। क्या बनती है जब इशू करते हैं, bank account debit to debenture application and allotment account. लिख लो एक बार, अमाउंट बाद में लिखते हैं इसमें।
अमाउंट कैसे आएगा? अब अमाउंट नोट करो, नंबर ऑफ डिबेंचर लिख लो, कितने दे रखे हैं 10,000 लिखो, इनटू करो, कितने में रीइश्यू है 94 में, याद रख लो। 6% डिस्काउंट है तो 6 रुपी तो डिस्काउंट हो गया, 100 में से माइनस कर दो, इसका मतलब इतनी मनी मिल गई। तो ये लिख दो 9,40,000। एक एक स्टेप सोच के करना, याद रख लो। ये तो प्लेन एंट्री है, और यहाँ नरेशन बना दो, application money received for 10,000 debenture. ये तो पहली एंट्री हो गई। अब करते हैं सेकंड एंट्री, इसको ट्रांसफर करो डिबेंचर अकाउंट में, लिखो उसकी entry, debenture application and allotment account debit, और यहां लिखो क्योंकि डिस्काउंट पर इश्यू है तो डिस्काउंट डेबिट होगा, लॉस है हमारे लिए। और टू करो, जो डिबेंचर का रेट है 9% गिवन है, अच्छी तरह से देख लो क्वेश्चन में, वो डिबेंचर लिख दो। चलो अब इनमें अमाउंट देखो कैसे पुट होगा। ये तो डिबेंचर एप्लीकेशन में तो 940 आएगा, लिख दो 9,40,000। डिस्काउंट में कितना आएगा देखो, हमने वैसे कैलकुलेट कर लिया है 60,000, लिख दो 60, वरना ये रहा 10,000 इंटू करो 6, तो कितना बन गया 60। और डिबेंचर याद रख लो, चाहे प्रीमियम पर हो चाहे डिस्काउंट पर हो, ये हमेशा फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई होगा। मल्टीप्लाई करो इसको, 10,000 इंटू करो यहां पर 100, कितना बन गया 10 लाख रुपी। क्लियर है ये? इसकी नरेशन बना दो, नरेशन में लिख दो application money transfer to debenture account issued at 6% discount. अब करते हैं इस लॉस को रिटर्न ऑफ करने की एंट्री। किससे करते थे? दो ही केस हैं, या तो Securities Premium से रिटर्न ऑफ होगा यदि अवेलेबल है तो, क्वेश्चन में अवेलेबल नहीं है देखो Securities Premium, तो किससे रिटर्न ऑफ होगा? Statement of P and L से। अच्छा ये डेबिट है, जब रिटर्न ऑफ होगा तो ये तो क्रेडिट होगा, statement of P and L debit. और ब्रैकेट में ये भी कर दिया करो फाइनेंस कॉस्ट, क्योंकि ये फाइनेंस कॉस्ट है, ये उस साइड के अंदर जाएगा फाइनेंस कॉस्ट वाले से डेबिट। और टू कर दो यहाँ discount on issue of debenture account. Amount कितना आएगा 60,000, जितना रिटर्न ऑफ करना है। रिटर्न ऑफ का मतलब आज के बाद नोट करो, ये अकाउंट क्लोज हो गया हमारी बुक में से। देखो डेबिट में इतना है और क्रेडिट में इतना है, जब इसका लेजर बनाओगे तो वो जीरो हो जाएगा, तो वो आगे बैलेंस शीट में जाएगा ही नहीं। क्लियर हो गया? इसी को बोलते हैं रिटर्न ऑफ कर देना। तो अब हमारा आज ये 46 हो गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 47, मैं रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा है Gladiators Ltd issued 10,000 8% debenture of 100 each at a discount of 5%, redeemable at a premium of 5% payable along with application. Issue discount पर हुआ है 5% और रिडीम भी 5% प्रीमियम पर करनी है, ध्यान रखना। It had a balance of rupees 70,000 in security premium, security premium में 70,000 का बैलेंस दिखा रखा है, and 50,000 in Capital Reserve और Capital Reserve में 50,000। The debenture were fully subscribed and amount were duly received. Pass necessary journal entry for issue of debenture. एक तो ISSUE OF DEBENTURE की एंट्री पास करनी है and writing off loss on issue of debenture account, और लॉस को राइट ऑफ करने की। देखो कैसे करते हैं। देखो ये क्वेश्चन आ गया, नंबर ऑफ डिबेंचर क्वेश्चन में दे रखी है 10,000, फेस वैल्यू बता रखी है हंड्रेड रुपी, इशू किस पर हुए हैं? 5% डिस्काउंट। ये रहा 5% डिस्काउंट, कैसे निकलेगा? Face value into five upon hundred करो तो फाइव रुपी डिस्काउंट है। इसका मतलब कंपनी को नाइन्टी फाइव रुपी मिला है वन डिवेंचर पर। जब रिडीम करेंगे तो वो 5% प्रीमियम पर रिडीम करना है, मोर पे करना है, यानी कि 5% कैसे निकलेगा? वही 100 फेस वैल्यू का ही निकलता है हमेशा। 100 इंटू फाइव अपॉन हंड्रेड करोगे तो फाइव रुपी निकल गया, यानी कि 105 पर करना है। कहता है कि टोटल डिस्काउंट की बात करें तो 50,000 आ गया। कैसे पता चला? फाइव रुपी वन डिवेंचर पर है, नंबर ऑफ डिवेंचर आपको दे रखे हैं 10,000, तो 50,000 का तो डिस्काउंट पर इशू हुआ। और रिडीम जो करना है वो भी आपको प्रीमियम पर करना है, बाई चांस वो भी 50, टोटल 1 लाख रुपी का कंपनी को लॉस है जब इशू किया। बाद में बता रखा है Securities Premium में 70,000 अवेलेबल है और उसके बाद Capital Reserve में भी अवेलेबल है कितना? 50। मैंने आपको बताया Capital Reserve जब भी क्वेश्चन में आए it will be ignore. Total loss कितना दिख रहा है हमें? 1 लाख रुपी का। It will be written off first from Security Premium, जितना अवेलेबल है। कितना अवेलेबल है? बस 70। तो रेस्ट अमाउंट कहां से लेंगे हम? स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल से। अब जब क्वेश्चन करते हैं तब क्लियर होगा। इशू की एंट्री पास करो, लिखो bank account debit to debenture application and allotment account. चलो जी, अमाउंट कैसे आएगा अच्छी तरह से नोट करो। ये रहा नंबर ऑफ डिवेंचर कितने दे रखे हैं? 10,000, देख लो ये दे रखे। इशू किस पर हुआ है? 100 पे नहीं हुआ, 100 तो फेस वैल्यू है, 5% डिस्काउंट पर तो 95 रुपी मिला है। 95 से मल्टीप्लाई करो, करोगे तो यहाँ नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा। ये तो इशू की एंट्री, अभी एप्लीकेशन की एंट्री हुई है। यहाँ लिख दो एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। आप सेकंड एंट्री पास करते हैं, इस मनी को ट्रांसफर करते हैं डिवेंचर में, वहीं पर डिस्काउंट और लॉस दिखाएंगे। लिखो यार debenture application and allotment account debit, कितना अमाउंट है? 9,50,000 लिखेंगे इसमें तो। अब ये देखो यहाँ पर स्पेस देके थोड़ा करते हैं, यहाँ लिखो 8% डिवेंचर, इसमें हमेशा फेस वैल्यू क्लियर है। कितना अमाउंट आएगा? 10,000 इंटू हंड्रेड कर दो, ये कितना बनेगा? 10 लाख। क्लियर हुआ? यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं भाई। हमने क्या करना है, जितना एप्लीकेशन पे आया वो लिखो, फिर डिवेंचर। अब ये देखो डेबिट में क्या आएगा, दो तरीके से लिख सकते हो यहाँ, डिस्काउंट भी दिखा दो, discount on issue of debenture और loss on issue of debenture, या दोनों को क्लब करके दिखा दो, क्यों आपको इशू पर भी लॉस है और रिडम्पशन पर भी लॉस है, टोटल लॉस दिखा देंगे। लिखो loss on issue of debenture account. हम दोनों कर सकते हैं, ध्यान रख लो, दोनों ही ठीक है एग्जाम के अंदर, याद रख लेना। इसकी जगह पर दो एंट्री आ सकती है, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, क्या लिखेंगे? Discount on issue of debenture, उसमें लिखो 50,000 जो डिस्काउंट था। उसके बाद लिखो loss on issue of debenture, जो प्रीमियम आपने पे कर, करना है रिडम्पशन पर 50,000, या उन दोनों को क्लब करके दिखा दो, सीधा लॉस ऑन इशू में दिखा दो 1 लाख रुपी, या लिखो 1 लाख रुपी। कहां से आया 1 लाख वो भी समझा देता हूं। 50,000 तो आपका डिस्काउंट का है, ये लिख दो 50, और प्लस 50,000 रिडम्पशन का है बाई चांस, टोटल मिलाकर कितना आ गया 1 लाख। क्लियर हो गया? आपने अलग अलग किसी स्टूडेंट ने करनी है तो अलग भी कर सकता है, दोनों में मार्क्स इक्वल हैं।
50 की अलग एंट्री दिखाओ discount on issue of debenture, अगले 50 की अलग से लिखो loss on issue of debenture. तो दो अकाउंट खोल सकते हैं यहाँ पर, क्लियर है, या एक ही में क्लब कर सकते हैं। यहाँ लिखो premium on redemption of debenture account, amount कितना आएगा नोट करो 50,000, लिख दो 50,000। क्लियर हो गया। ये कौन सा 50 है जो प्रीमियम का है, ये रहा, क्लियर है। अब इसकी नरेशन बना दो, नरेशन में लिखो application money transfer to debenture account, issued at discount, redeem at premium. चलो भैया अब नेक्स्ट एंट्री पास करते हैं। नेक्स्ट में क्या करना था, इसको आपको क्या करना है, राइट ऑफ, और राइट ऑफ में ये तो क्रेडिट होगा, डेबिट क्या होगा मैंने आपको बताया, पहले किससे राइट ऑफ हो गए, टोटल 1 लाख Securities Premium से, यदि अवेलेबल है तो। कितना अवेलेबल दिख रहा है, बस 70, तो 70 तो लिखो Securities Premium अकाउंट, जितना अमाउंट दे रखा है टोटल 1 लाख रिटर्न ऑफ करना है, और जो बच गया 30,000 किससे रिटर्न ऑफ होगा फिर बताया आपको, statement of profit and loss लिख दो। मैं कर दो फाइनेंस कॉस्ट, क्योंकि ये उसी हेड का है, ये उस हेड के अंदर जाएगा, क्योंकि ये वाला लॉस फाइनेंस कॉस्ट से रिलेटेड है इसलिए लिखते हैं यहाँ। और 2 करो यहाँ पर loss on issue of debenture 1 lakh rupee, clear हो गया। अच्छा लेट करो किसी ने यहाँ पर दो अकाउंट खोल रखे हो, discount on issue of debenture 50,000, loss on issue of debenture 50, तो क्रेडिट में दोनों आ जाएंगे, ये करते हैं बस, या डायरेक्ट एक कर दिया। अब यहाँ इसकी नरेशन बना दो, लिख दो loss on issue of debenture account written off. ये क्वेश्चन हो गया हमारा, ये हो गया हमारा 47। अब एक और क्वेश्चन करते हैं 48, रीड करता हूं आप देखिए। लिखा है Sujata limited invited application for issuing 50,000 9% debenture of 100 each at a discount of 10% redeemable at par after 5 year. बता रखा है 50,000 डिबेंचर इशू है जो कि डिस्काउंट पर इशू है 10% और रिडीम जो होंगे वो पार पर होंगे after 5 year. The debenture were fully subscribed, debenture सारे फुली सब्सक्राइब्ड हुए हैं and all money was duly received और सारी मनी भी आ गई डिबेंचर होल्डर से। The company had a balance of rupee 3 lakh in security premium, security premium में 3 लाख बैलेंस है, which decided to use for writing off the discount और LOSS ON ISSUE OF DEBENTURE। यानी कि इस प्रीमियम को कहां पर यूज करेंगे, जो discount on issue of debenture हुआ। It also decided to write off the remaining account और loss on issue of debenture in the first year. First year में ही जो है जो रिमेनिंग है वो भी राइट ऑफ होगा from statement of P and L. Pass the journal entry for issue of debenture, issue of debenture की Journal एंट्री पास करनी है एंड राइटिंग ऑफ डिस्काउंट और loss on issue of debenture account और उसकी एंट्री पास करनी है। कैसे करते हैं देखो, देखो ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने। नंबर ऑफ डिबेंचर बता रखे 50,000 इशू करे, फेस वैल्यू बता रखी है 100 रुपी है, इशू है डिस्काउंट पर 10% क्लियर लिखा हुआ है, तो 10% पहले कैलकुलेट कर लो। फेस वैल्यू कितनी है, 100 इंटू टेन अपॉन हंड्रेड करोगे तो रुपी 10 डिस्काउंट पर इशू हुआ, रुपी 10। इसका मतलब कितना मिला पब्लिक से, 90 रुपी। कैसे पता चला, 100 रुपी का डिबेंचर था जो कि 10% डिस्काउंट पर इशू हुआ तो 90 रुपी मिले, और रिडीम बता रखा है पार पर है, पार का मतलब 100 रुपी रीपे करनी है।
Securities Premium में अवेलेबल है खाली कितना, थ्री लाख रुपी। हम यदि डिस्काउंट को चेक करें कि डिस्काउंट कितना हुआ तो आपको पता है फाइव लाख रुपी हुआ। कैसे पता चला? टेन रुपी वन डिवेंचर पर है, कितने डिवेंचर इशू कर रखे कंपनी ने, फिफ्टी थाउजेंड, तो फाइव लाख रुपी का कंपनी के लिए कैपिटल लॉस है जो कि रिटर्न ऑफ होना है Securities Premium से। लेकिन Securities Premium में अवेलेबल कितना है, ओनली थ्री लाख, तो रेस्ट अमाउंट कहां से रिटर्न ऑफ हो जाएगा, स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल। तो पहले इशू की करते हैं फिर रिटर्न ऑफ की। इशू की एंट्री पास करो, पहले लिखो bank account debit to debenture application and allotment account. ये तो अब आपको याद भी हो गई होंगी। अमाउंट कैसे आएगा नोट करो अच्छी तरह से। नंबर ऑफ डिवेंचर लिख लो जितने दे रखे हैं, फिफ्टी थाउजेंड। कितने में आया इशू, नाइन्टी से। वैसे भी याद रख लो ये ऐसे एंट्री बनती है दूसरी एंट्री से। इशू डिस्काउंट पे है तो पहली एंट्री तो इससे, जो सेकंड आएगी वो इस अमाउंट से। क्लियर है? ये लिखना नहीं है ऐसे आपको समझाने के लिए। यहाँ लिखो कितना बन जाएगा, करोगे तो फोर्टी फाइव लाख रुपी बनता है, ये लिख दो फोर्टी फाइव लाख रुपी। ये तो पहली एंट्री बनी है, अभी ध्यान रख लेना। और यहाँ इसकी नरेशन बना दो, एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड, तो पहली बन गई एंट्री। अब इसकी सेकंड एंट्री इसी को ट्रांसफर करते हैं कहां पर, डिवेंचर में। लिखो debenture application and allotment account debit, और यहीं पर लिखो discount on issue of debenture account, और यहाँ टू करो एट परसेंट डिवेंचर। ये तो अभी एंट्री लिख रहे हैं, अब अमाउंट लिखते हैं, देखो कैसे आएगा। इसमें तो सेम अमाउंट आएगा यही फिफ्टी थाउजेंड इंटू जितना अमाउंट आपका आया नाइन्टी, ये तो लिख दो फोर्टी फाइव लाख। क्लियर है? डिस्काउंट कितना दिख रहा है आपको, टेन रुपी, फिफ्टी थाउजेंड इंटू टेन करो कितना बन गया, फाइव लाख रुपी लिख दो। डिवेंचर में हमेशा मैंने क्या बता रखा है, फेस वैल्यू आएगी, फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करो। फेस वैल्यू कितनी दे रखी है अच्छी तरह से नोट कर लो, हंड्रेड रुपी, हंड्रेड से मल्टीप्लाई बन गया फिफ्टी लाख। ये क्लियर हो गया। ये तो प्लेन इशू की एंट्री थी। अच्छा, जब सारी मनी कॉल करते हैं तब हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट लिखते हैं। अब इसकी नरेशन बना दो, लिखो application money transfer to debenture account issued at discount redeem at par. अब करते हैं देखो इसको राइट ऑफ करने की एंट्री। क्लियर है? सेम ईयर में रिटर्न ऑफ होगा, याद रख लो, क्वेश्चन में लिखे या ना लिखे। कंडीशन है कि जिस ईयर में आपने इशू करे थे उसी ईयर के एंड ऑफ द ईयर पर आपको इसको रिटर्न ऑफ करना है। Securities Premium अवेलेबल है तो उससे करो, नहीं है तो स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल से। अब ये देखो डेबिट है, जब रिटर्न ऑफ होगा तो क्रेडिट कर देंगे, यानी कि अकाउंट में से क्लोज कर देंगे। डेबिट किसको करते हैं, ये रहा Securities Premium अवेलेबल है क्वेश्चन में थ्री लाख। पहले तो Securities Premium लिख दो, कितना अमाउंट दे रखा है, थ्री लाख रुपी लिखो। टोटल कितना रिटर्न ऑफ करना है, फाइव लाख रुपी, तो टू लाख रुपी कहां से आएगा, statement of profit and loss. लिखो statement of profit and loss और ब्रैकेट में कर दो फाइनेंस कॉस्ट करो कितना, टू लाख रुपी, और टू करो ये यहां पर discount on issue of debenture account.
कितना अमाउंट था? 5 लाख। जितना अमाउंट आपका लिखा था डेबिट में, देखो ये रहा डेबिट में कितना अमाउंट लिखा था, 5 लाख, ये 5 लाख आ गया। क्लियर हो गया। ये रिटर्न ऑफ हो गया किससे? दोनों से, क्योंकि पूरा Securities Premium में नहीं था, तो रेस्ट अमाउंट कहां से ले लेंगे? Statement of P and L से। 2 लाख कैसे आया? 5 लाख में से 3 लाख तो Securities Premium में है, माइनस कर दो, 2 लाख इसमें आ गया। अब यहां इसकी नरेशन बना दो, लिख दो discount on issue of debenture written off. ये क्वेश्चन हो गया, क्लियर हो गया। तो ये 48 तक कंप्लीट हो गए आज हमारे। सारे के सारे किस पर बेस्ड है याद रख लो, LOSS ON ISSUE OF DEBENTURES को रिटर्न ऑफ करने पर बेस्ड है। नेक्स्ट क्लास में 49 क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं, आप यहां तक प्रैक्टिस करो। कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।